नीलकंठ मोर हिंदी की श्रेष्ठ लेखिका कवित्री महादेवी वर्मा का रेखाचित्र है। रेखाचित्र उसे कहा जाता है जो व्यक्ति प्राणियों की बारीकियों को रेखांकित करता है शब्दों के माध्यम से। जिस प्रकार चित्रकार चित्र निकालते समय रेखाओं का सहारा लेकर बड़ा सुंदर चित्र निकालता है, कुछ उसी प्रकार साहित्यकार भी किसी व्यक्ति, प्राणी या पशु पशु पक्षी इनका बारीकियों के साथ वर्णन करते हुए उन्हें रेखांकित करता है, उसे रेखाचित्र कहा जाता है। महादेव वर्मा हिंदी की श्रेष्ठ रेखा चित्रकार मानी जाती है। पाठ्यक्रम में समाविष्ट नीलकंठ मोर यह एक प्रतिष्ठित रेखाचित्र माना जाता है। आइए इस रेखाचित्र को समझ लेते हैं। इस रेखाचित्र में महादेवी महादेवी वर्मा ने नीलकंठ अर्थात मोर इस पक्षी का बारीकी के साथ चित्रण किया है। महादेवी वर्मा के अन्य रेखाचित्रों में भी इस तरह पशु पक्षी तथा प्राणियों का बड़ा सुंदर चित्रण किया गया है। नीलकंठ मोर में मोर की विशेषता तथा मोर के प्रति उनका अपनत्व, मोर का स्वभाव तथा अन्य बहुत सारी घटना घटनाएं इसका सुंदर लेखा जोखा और चित्रण महादेव वर्मा ने इस रेखा चित्र में किया है। आइए इस रेखा चित्र को देखते हैं। प्रयाग जैसे शांत और सांस्कृतिक आश्रम नगर में नखास कोना एक विचित्र स्थिति रखता है। जितने दंगे फसाद और छुरे चाकूबाजी की घटनाएं घटित होती है, सबका अशुभारंभ प्राय नखास कोने से ही होता है। प्रयाग का यह इलाका है नखास खोना, उसकी कुछ और भी अनोखी विशेषताएं हैं। घास काटने की मशीन के बड़े चौड़े चाकू से लेकर फरसा, कुल्हाड़ी, आरी, छुरी आदि में धार रखने वालों तक की दुकानें वही हैं। अतः गोठिल चाकू छुरी को पैना करने के लिए दूर जाने की आवश्यकता नहीं है। आंखों का सरकारी अस्पताल भी वहीं प्रतिष्ठित है।
शत्रु मित्र की पहचान के लिए दृष्टि कमज़ोर हो तो वहाँ ठीक कराई जा सकती है, जिससे कोई भूल होने की संभावना न रहे। इसके अतिरिक्त एक और अस्पताल उसी कोने में गरिमापूर्ण ऐतिहासिक स्थिति रखता है। आहत मुमूर्ष व्यक्ति की दृष्टि से यह विशेष सुविधा है। यदि अस्पताल के अंतकणों में स्थान न मिले, यदि डॉक्टर, नर्स आदि का दर्शन दुर्लभ रहे तो बरामदे, पोर्टिको आदि में विश्राम प्राप्त हो सकता है। और यदि वहाँ भी स्थानाभाव हो तो अस्पताल के कंपाउंड में मरने का संतोष तो मिल ही सकता है। हमारे देश में अस्पताल साधारण जन को अंतिम यात्रा में संतोष देने के लिए ही तो है। किसी प्रकार घसीट कर टांग कर उस सीमा रेखा में पहुँचा आने पर बीमार और उसके परिचारकों को एक अनिर्वचनीय आत्मिक सुख प्राप्त होता है। इससे अधिक पाने की न उसकी कल्पना है न मांग। कम से कम इस व्यवस्था ने अंतिम समय मुख में गंगाजल, तुलसी, सोना डालने की समस्या तो सुलझा ही दी। यहाँ मत्स्य क्रय विक्रय केंद्र भी है, तेल फुलेल को की दुकान भी है, मानो दुर्लभ सुगंध में समरसता स्थापित करने का अनुष्ठान है। पर नखास खान कोने के प्रति मेरे आकर्षण का कारण उपयुक्त विशेषताएँ नहीं है। जैसे प्रयाग का यह इलाका है नखास कोना, वहाँ अनेक प्रकार के अस्पताल है, क्रय विक्रय की दुकानें हैं, तो इसलिए काफी यह मशहूर इलाका माना जाता है। लेकिन लेखिका का आकर्षण का कारण कुछ अलग ही है। वस्तुतः वह स्थान मेरे खरगोश, कबूतर, मोर, चकोर और जीव जंतुओं का कारागार भी है। अस्पताल के सामने की पटरी पर कई छोटे छोटे घर और बरामदे हैं, जिनमें जीव जंतु तथा इनके कठिन हृदय जेलर दोनों निवास करते हैं। छोटे बड़े अनेक पिंजरे बरामदे में और बाहर रखे रहते हैं, जिनमें दो खरगोशों के रहने के स्थान में 25 और चार चिड़ियों के रहने के स्थान, रहने के स्थान में 50 भरी रहती है। इन छोटे जीवों को हंसने रोने के लिए भी रोने के लिए भिन्न ध्वनियाँ नहीं मिलती है, अतः इनका महाकलरव महाक्रंदन भी हो तो आश्चर्य नहीं। इन जीवों के कष्ट निवारण का कोई उपाय न सूझ पाने पर भी मैं अपने आप को उस ओर जाने से नहीं रोक पाती। किसी पिंजरे में पानी न देखकर उसमें पानी रखवा देती हूँ।
दाने का अभाव हो तो दाना डलवा देती हूँ। कुछ चिड़ियों चिड़ी, चिड़ियों को खरीद कर उड़ा देती हूँ, जिनके पंख काट दिए गए हैं, उन्हें लाती हूँ। परंतु फिर जब उस ओर पहुँच जाती हूँ, सब कुछ पहले जैसा ही कष्ट कर मिलता है। जब जब लेखिका वहाँ जाती है, इन निरीह बेचारे प्राणियों को पानी पिलाती है, उनके सामने उन्हें दाना दाना डलवा देती है। कुछ ऐसे कुछ पंछियों को खरीद कर उड़ा भी देती है, जिनके पंख काट दिए हैं, उन्हें ले आती है। काफी उन प्राणियों के प्रति उनका दया भाव देखने को मिलता है। एक प्रसंग महादेवी वर्मा बताती है, उस दिन एक अतिथि को स्टेशन पहुंचाकर लौट रही थी कि चिड़ियों और खरगोशों की दुकान का ध्यान आ गया और मैंने ड्राइवर को उसी ओर ले चलने को चलने का आदेश दिया। बड़े मियां चिड़िया वाले की दुकान के निकट पहुँचते ही उन्होंने सड़क पर आकर ड्राइवर को रुकने का संकेत दिया। मेरे कोई प्रश्न करने से पहले ही उन्होंने कहना आरंभ किया, सलाम गुरुजी, पिछली बार आने पर आपने मोर के बच्चों के लिए पूछा था। शंकरगढ़ से एक चिड़ीमार दो मोर और बच्चे पकड़ लाया है, एक मोरनी है और एक मोर। आप पाल ले, मोर के पंजों से दवा बनती है, सो ऐसे ही लोग खरीदते आए थे। आखिर मेरे सीने में भी तो इंसान का दिल है, मारने के लिए ऐसी मासूम चिड़िया को कैसे दे दूँ? टालने के लिए मैंने कहा, कह दिया, गुरुजी गुरुजी ने मंगवाया है। वैसे यह कमबख्त रोजगार ही खराब है, बस पक, पकड़ो पकड़ो, मारो मारो, जैसे एक चिड़ीमार ने इस तरह मोर और मोरनी को, छोटे छोटे मोर और मोरनी को खरीद लिया। और उस दुकानदार मियाँ ने लेखिका को कहा कि उन्हें वे, वे इन बच्चों को खरीदे। बड़े मियाँ के भाषण की तूफान मेल के लिए कोई निश्चित स्टेशन नहीं है। सुनने वाला थक कर जहाँ रोक दे वहीं स्टेशन मान लिया जाता है। इस तथ्य के परिचित होने के कारण ही मैंने बीच में ही उन्हें रोककर पूछा, मोर के बच्चे हैं, कहाँ है? बड़े मियाँ ने हाथ के संकेत का अनुसरण करते हुए मेरी दृष्टि एक तार के छोटे से पिंजरे तक पहुँची, जिसमें तीतरों के समान दो बच्चे बैठे थे। मोर है यह मान लेना कठिन था। पिंजरा इतना संकीर्ण था कि वे पक्षी शावक जाली के गोल फ्रेम में कसे जड़े चित्र जैसे दिख रहे थे, जैसे लग रहे थे। मेरे निरीक्षण के साथ साथ बड़े मियाँ भी भाषण बड़े मियाँ की भाषण मेल चली जा रही थी। ईमान कसम गुरुजी, चिड़ीमार ने मुझसे इस मोर के जोड़े की नकद तीस रुपए लिए हैं।
बारह कहा, भाई, जरा सोच तो अभी इनमें मोर की कोई खासियत भी है कि तू इतनी बड़ी कीमत ही मांगने चला? पर वो मूंजी क्यों सुनने लगा? आपका ख्याल करके अचता पछता कर देना ही पड़ा। अब आप जो मुनासिब समझे। अस्तु चिड़ीमार के नाम के और अस्तु तीस चिड़ीमार नाम के और पाँच बड़े मियाँ के ईमान के देकर जब मैंने वह छोटा पिंजरा कार में रखा, तब मानो वह जाली के चौखटे का चित्र जीवित हो गया। दोनों पक्षी शावकों के छटपटाने से लगता था मानो पिंजरा ही सजीव और उड़ने योग्य हो गया था। जैसे मियाँ से लेखिका ने उन दो छोटे छोटे पंछियों को, मोर के पंछियों को खरीद लिया, छोटे दो मोरों को खरीद खरीद लिया। शुरू में तो लग, नहीं लग रहा था, छोटे थे कि वे मोर है, लेकिन उन्होंने बताया कि मोर है और उसका उचित दाम देकर लेखिका महादेवी वर्मा उन्हें खरीदती है और अपने घर लाती है। जैसे उनकी छटपटाहट से लगता है कि मानो ये पिंजरा ही सजीव और उड़ने योग्य हो गया है। घर पहुँचने पर सब कहने लगे कि तीतर है, मोर कहकर ठग लिया। जैसे कि छोटे थे, मोर जैसे वे नहीं दिख रहे थे तो लगा कि वे तीतर है, जैसे कि इसी ने ठग लिया है। कदाचित उनके अनेक बार ठगे जाने के कारण ही ठगे जाने की बात मेरे चिढ़ जाने की दुर्लभता बन गई है। अप्रसन्न होकर मैंने कहा, मोर में क्या सुरखाब पर लगे हैं? सुरखाब के पर लगे हैं? है तो पक्षी ही, और तीतर बटेर क्या लंबी पूंछ न होने के कारण उपेक्षा योग्य पक्षी है? चिढ़ा दिए जाने के कारण ही संभवतः उन दोनों पक्षियों के प्रति मेरे व्यवहार और यत्न में कुछ विशेषता आ गई। पहले अपने पढ़ने लिखने के कमरे में उनका पिंजरा रखकर उसका दरवाजा खोला। फिर दो कटोरों में सत्तू की छोटी छोटी गोलियाँ और पानी रखा। वे दोनों चूल्हेदानी में जैसे पिंजरे से निकलकर कमरे में मानो खो गए। कभी मेज के नीचे घुस गए, कभी अलमारी के पीछे। अंत में इस लुका छिपी से थककर उन्होंने मेरी रद्दी कागजों की टोकरी को अपने नए बसेरे का गौरव प्रदान किया। दो चार दिन वे इसी प्रकार दिन में इधर उधर गुप्तवास करते और रात में रद्दी की टोकरी में प्रकट होते रहते। फिर आश्वस्त होने पर कभी मेरी मेज पर, कभी कुर्सी पर और कभी मेरे सिर पर अचानक आविर्भूत होने लगे।
खिड़कियों में तो जाली लगी थी, पर दरवाजा मुझे निरंतर बंद रखना पड़ता था। खुला दरवाजा रखने पर चित्रा, अर्थात चित्रा मेरी बिल्ली, महादेवी वर्मा के घर में जो बिल्ली है उसका नाम चित्रा है, चित्रा इस नवांग नवागंतुकों का पता लगा सकती थी और तब उसकी शोध का परिणाम होता, क्या परिणाम होता यह अनुमान करना कठिन नहीं है। वैसे वह चूल्हों वैसे वह चूहों पर भी आक्रमण नहीं करती, परंतु यहां तो सर्वथा अपरिचित पक्षियों की अनधिकार चेष्टा का प्रश्न था। उसके लिए दरवाजा बंद रहे और ये दोनों उसकी दृष्टि में ऐरे गहरे मेरी मेज को अपना सिंहापन बना ले। ये विचित्र यह स्थिति चित्रा जैसे अभिमानिनी मार्जारी के लिए असह्य ही कही जाएगी। जब मेरे कमरे का कायाकल्प चिड़िया खाने के रूप में होने लगा तो मैंने बड़ी कठिनाई से दोनों चिड़ियों को पकड़कर जाली के बड़े घर में पहुंचाया, जो मेरे जीव जंतुओं का सामान्य निवास है। दोनों नवागंतुकों ने पहले से रहने वालों में वैसा ही कुतूहल जगाया जैसे नववधू के आगमन पर परिवार में स्वाभाविक है। लक्का कबूतर नाचना छोड़कर दौड़ पड़े और उनके चारों ओर घूम घूम कर गुटुरगु गुटुरगु की रागिनी अलापने लगे। बड़े खरगोश सभ्य सभासदों के समान क्रम से बैठकर गंभीर भाव से उनका निरीक्षण करने लगे। ऊन की गेंद जैसे छोटे छोटे खरगोश उनके चारों ओर उछल कूद कर मचाने लगे। तोते मानो भली भांति देखने लगे कि देखने के लिए एक आंख बंद करके उनका परीक्षण करने लगे। ताम्रचूड़ झूले से उतर गए उतर कर और दोनों पंखों को फैलाकर शोर करने लगा। उस दिन मेरे चिड़ियाघर में मानो भूचाल आ गया। धीरे धीरे दोनों मोर बढ़ने लगे। उनका कायाकल्प वैसा ही क्रमशः और रंगमय था जैसे इल्ली से तितली का बनना। जैसे अभी हमने देखा कि महादेवी वर्मा उन छोटे बच्चों को, मोर के बच्चों को अपने घर लाती है, अपने कमरे में उनका प्रबंध करती है। दाना पानी, सत्तू के दाने और पानी का उनके लिए उनके लिए रखती है उन। तो वे इधर उधर खेलते, कूदते, नाचते, कभी सोफे पर, कभी बेड पर, कभी अलमारी के पीछे। और उनकी रद्दी की जो टोकरी है वहां वे उनका निवास हो जाता है। तो उनकी जो बिल्ली है उनके घर की, इन्हें परेशान न करे या मतलब इनके लिए धोखा हो सकता है उन छोटे छोटे पंछियों के लिए, तो हमेशा दरवाज़ा बंद करती थी। लेकिन इतना भूचाल मचाया इन दोनों मोर के बच्चों ने, जैसे बढ़ने लगे वो दोनों, और वे धीरे धीरे उनका कायाकल्प हो गया, जैसे क्रमशः रंगमय था, जैसे इल्ली से तितली का बनना।
जैसे उनके घर का, घर में उनका भूचाल देखकर लेखिका उन्हें बड़े पिंजरे में रखती है। पहले से ही बड़े पिंजरे में अन्य पक्षी भी थे तो उनके बीच ये मोर धीरे धीरे बढ़ने लगे, जैसे इल्ले से तितली का बनना इस प्रकार वे बड़े हो जाते हैं। मोर के सिर की कलगी और सघन ऊँची तथा चमकीली हो गई। चोंच अधिक बंकिम और पैनी हो गई। गोल आँखों में इंद्रनील की नीलाभ द्युति झलकने लगी। लंबी लील हरित ग्रीवा की हर भंगिमा में धूप छाही तरंगे उठने गिरने लगी। दक्षिण वाम दोनों पंखों में स्लेटी और सफ़ेद आलख आलेखन स्पष्ट होने लगे। पूंछ लंबी हुई और उसके पंखों पर चंद्रिकाओं के इंद्रधनुषी रंग उद्दीप्त हो उठे। रंग रहित पैरों को गर्वीली गति ने एक नई गरिमा को रंजित कर दिया। उसकी गर्दन ऊँची कर देखना विशेष भंगिमा के साथ उसे नीचा कर दाना चुगना, पानी पीना, टेढ़ी कर शब्द सुनना आदि क्रियाओं में जो सुकुमारता और सौंदर्य था, उसका अनुभव देखकर ही किया जा सकता है। गति का चित्र नहीं आंका जा सकता। मोरनी का विकास मोर के समान चमत्कारिक तो नहीं हुआ, परंतु अपनी लंबी धूप चाही गर्दन, हवा में चंचल कलगी, पंखों की शाम श्वेत पत्रलेखा, मंथर गति आदि से वह भी मोर की उपयुक्त सहचारिणी होने का प्रमाण देने लगी। नीलाभ ग्रीवा के कारण मोर का नाम रखा गया नीलकंठ और उसकी छाया के समान रहने के कारण मोरनी का नामकरण हुआ राधा। इस प्रकार महादेवी ने उस मो, एक मोर का नाम जो बड़ा होने के बाद मोर मोर बना जिसका नाम नीलकंठ रखा और दूसरी मोरनी थी उसका नाम उन्होंने राधा रखा। इस तरह लेखिका के घर में नीलकंठ और राधा बड़े होने लगे। मुझे स्वयं ज्ञान नहीं है कि कब नीलकंठ ने अपने आप को चिड़ियाघर के निवासी जीव जंतुओं का सेनापति और संरक्षक नियुक्त कर लिया। सवेरे ही सब खरगोश, कबूतर आदि की सेना एकत्र कर उस ओर ले जाता और जहाँ दाना दिया जाता है और घूम घूम कर मानो सबकी रखवाली करता रहता। किसी ने कुछ गड़बड़ की और वह अपने तीखे चंचु प्रहार से उसे दंड देने दौड़ा। खरगोश के छोटे बच्चों को वह चोंच से उनके कान पकड़कर उठा लेता था और जब तक वे आर्तक्रंदन न करने लगते उन्हें अधर में लटकाए रखता।
कभी कभी उनकी पैनी चोंच से खरगोश के बच्चों का कर्णवेद संस्कार हो जाता था। वे फिर कभी उसे क्रोधित होने का अवसर न देते थे। उसके दंड विधान के समान ही जीव जंतुओं के प्रति उनका प्रेम असाधारण था। प्राय वह मिट्टी में पंख फैलाकर बैठ जाता और सब उसकी लंबी पूंछ और सघन पंखों में छुआ छुअल का खेल खेलते रहते। जैसे ये जो नीलकंठ है, जो बड़ी जाली के में जो भी अन्य पंछी थे, उनका नेतृत्व करने लगा। उन, उनको, उनका, उनको संभालने लगा। जैसे जब दाना पानी रखा जाता तो वे सबसे आगे रहता या अन्य प्राणियों को साथ साथ लेके वो चलता। खरगोश के बच्चों को कभी कभी वह कर्णवेद संस्कार के रूप में जैसे कहा, उसका, उनका कान पकड़कर उठाने की कोशिश करता है। लेकिन वह न कभी खरगोश को क्रोधित हो जाता है, न कभी नीलकंठ क्रोधित हो जाता है। कभी कभी वो अपने बड़े पंख फैलाता है और छोटे छोटे अन्य जो पक्षी है, उनके आसपास मंडराते हैं, जैसे छुआ, छुअल सा खेल खेलते रहते हैं। एक दिन उसके अपत्य स्नेह का हमें ऐसा प्रमाण मिला कि हम विस्मित हो गए। कभी कभी खरगोश, कबूतर आदि सांप के लिए आकर्षण बन जाते हैं। और यदि जाली के घर में पानी निकलने निकलने के लिए बनी नालियों में से कोई खुली रह जाए तो उसका भीतर प्रवेश पा लेना सहज हो जाता है। ऐसी स्थिति, ऐसी ही किसी स्थिति में हम एक सांप जाली के भीतर पहुँच गया। सब जीव जंतु भागकर इधर उधर छिप गए। केवल एक शिशु खरगोश सांप की पकड़ में आ गया। निगलने के प्रयास में सांप ने उसका आधा पिछला शरीर तो मुँह में दबा रखा था। शेष आधा जो बाहर था, उसे चीची का स्वर भी इतना तीव्र नहीं निकल सकता था कि किसी को स्पष्ट सुनाई दे सके। नीलकंठ दूर ऊपर झूले में सो रहा था। उसी के चौकन्ने कानों ने उस मंद स्वर की व्यथा पहचानी और वह पूंछ पंख समेटकर सर ए, सर से एक झपट्टे में नीचे आ गया। संभवतः अपनी सहज चेतना से भी उसने समझ लिया होगा कि सांप के फन पर चोंच मारने से खरगोश भी घायल हो सकता है। उसने सांप को फन के पास पंजों से दबाया, फिर चोंच से इतने प्रहार किए कि वह अधमरा हो गया। पकड़ ढीली पड़ते ही खरगोश का बच्चा मुख से निकल आया, परंतु निश्चेष्ट सांप वहीं पड़ा रहा। जैसे कि अभी इस प्रसंग में देखा कि नीलकंठ ने खरगोश के बच्चे को सांप के मुंह से छोड़ा। उन्होंने यह नहीं सोचा कि वह सांप इन पर भी आक्रमण करेगा, तो उन्होंने इस छोटे से खरगोश के बच्चे को आक्रमण करते हुए छोड़ा और जैसे कि वह छूटा तो पकड़ ढीली होते खरगोश का बच्चा मुख से निकल आया और निश्चेष्ट सा वहीं पड़ा रहा। राधा ने सहायता देने की आवश्यकता नहीं समझी, परंतु अपने मंद केका से किसी असामान्य घटना की सूचना सब और प्रसारित कर दी। माली पहुंचा, फिर हम सब पहुंचे। नीलकंठ जब सांप के दो खंड कर चुका था, दो टुकड़े कर चुका था, तब शिशु खरगोश के पास गया और तब शिशु खरगोश के पास गया और रात भर उसे पंखों के नीचे उष्णता देता रहा। कार्तिकेय ने अपने युद्ध वाहन के लिए मयूर को क्यों चुना होगा, यह उस पक्षी का रूप और स्वभाव देखकर समझ में आ जाता है। मयूर कलाप्रिय पक्षी है, हिंसक मात्र नहीं। इसे से उसे बाज, चील आदि के श्रेणी में नहीं रखा जा सकता, जिनका जीवन क्रूर कर्मा है। नीलकंठ में उसकी जातिगत जातिगत विशेषताएं तो थी ही, उनका मानवीकरण भी हो गया था। जैसे अन्य प्राणियों को की सुरक्षा करना, अन्य प्राणियों को सुरक्षा देना, उन्हें संभालना, इस तरह की विशेषता नीलकंठ में भी देखी गई। मेघों की सावली छाया में अपने इंद्रधनुष के गुच्छे जैसे पंखों को मंडलाकार बनाकर जब वह नाचता था, तब उस नृत्य में एक सहज ताल या सहजात लय ताल रहता था। आगे पीछे दहिने बाएं क्रम में घूमकर वह किसी अलक्ष्य सम पर ठहर ठहर कर जाता था। राधा नीलकंठ के समान नहीं नाच सकती थी, परंतु उसकी गति में भी छंद रहता था। वह नृत्य मुग्ध नीलकंठ के दहिने ओर के पंख को छूती हुई बाई ओर निकल आती थी और बाएं पंख को स्पर्श कर दाहिनी ओर। इस प्रकार उसकी परिक्रमा में भी एक पूरक ताल का परिचय मिलता था। नीलकंठ ने कैसे समझ लिया कि उसका नृत्य मुझे बहुत भाता है, यह तो नहीं बताया जा सकता, परंतु अचानक एक दिन वह मेरे जाली घर में पहुंचा। जालीघर के पास पहुंचते ही अपने झूले से उतरकर नीचे आ गया और पंखों का सतरंगी मंडलाकार छाता तान कर नृत्य की भंगिमा में खड़ा हो गया।
तब से यह नृत्य भंगिमा नृत्य का क्रम बन गई। प्राय मेरे साथ कोई कोई न कोई देशी विदेशी अतिथि भी पहुँच जाता था और नीलकंठ की मुद्रा और अपने प्रति सम्मान सूचक समझकर विस्मयाभिभूत हो उठता था। कई विदेशी महिलाओं ने उसे परफेक्ट जेंटलमैन की उपाधि दे डाली। जिस नुकीली पैनी चौंच से वह भयंकर विषधर को खंड खंड कर सकता था, उसी से मेरी हथेली पर रखे हुए भुने चनों को चनों को भी ऐसी कोमलता से हौले हौले उठाकर खाता था जैसे हँसी भी आती थी और विस्मय भी होता था। फलों के वृक्षों से अधिक उसे पुष्पित और पल्लवित वृक्ष भाते थे। वसंत में जब आम के वृक्ष सुनहली मंजरियों से लद जाते थे, अशोक नए लाल पल्लवों से ढक जाता था, तब जालीघर में वह इतना अस्थिर हो उठता था कि उसे बाहर छोड़ देना पड़ता था। पर जब तक राधा को भी मुक्त न किया जाए, वह दरवाजे के बाहर ही उपालंभ की मुद्रा में खड़ा रहता। मंजरियों के बीच उसकी नीलाभ झलक संध्या की छाया से सुनहले सरोवर में नीले कमल दलों का भ्रम उत्पन्न कर देती थी। हवा से तरंगायित अशोक के रक्तिमाभ पत्तों में तो वह मूँगे की फलक पर मरकत से बना चित्र जान पड़ता था। नीलकंठ और राधा की सबसे प्रिय ऋतु तो वर्षा ही थी। मेघों में उमड़ आने से पहले वे हवा में उसकी सजल आहट पा लेते थे और तब उसकी मंद केका की गूंज, अनगूंज तीव्र से तीव्रतर होती हुई मानो बूंदों के उतरने के लिए सोपान पंक्ति बनने लगती थी। मेघ के गर्जन ताल पर ही उसके तन्मय नृत्य का आरंभ होता और फिर मेघ जितना अधिक गरजता, बिजली जितनी अधिक चमकती, बूंदों की रिमझिम जितनी तीव्र हो जाती, नीलकंठ के नृत्य का वेग उतना ही अधिक बढ़ जाता और उसकी केका का स्वर उतना ही मंद से मंदतर हो जाता, हो हो जाता। वर्षा के थम जाने पर दहिनी, दहिने पंजे पर दहिना पंख और बाएँ और बाएँ पर बाया पंख फैलाकर सुखाता। कभी कभी वे दोनों एक दूसरे के पंखों से टपकने वाली बूंदों को चोंच से पी पी कर पंखों का गीलापन दूर करते रहते। इस आनंदोत्सव की रागिनी में बेमेल स्वर कैसे बुझ उठा, यह भी करुण कथा है। एक दिन मुझे किसी कार्य से नखास कोने से निकलना पड़ा और बड़े मियाँ ने पहले के समान कार को रोक लिया।
<coughs> इस बार किसी पिंजड़े की ओर नहीं देखूँगी, यह संकल्प करके मैंने बड़े मियाँ की विरल दाढ़ी और सफ़ेद डोरे से कान में बंधी ऐनक को ही अपने ध्यान का केंद्र बनाया, पर बड़े मियाँ के पैरों के पास जो मोरनी पड़ी थी उसे अनदेखा करना कठिन था। मोरनी राधा जैसी ही थी। उसके मुंजे से बंधे दोनों पंजों की उंगलियाँ टूटकर इस प्रकार एकत्र हो गई थी, वह खड़ी ही नहीं हो सकती थी। बड़े मियाँ की भाषण मेल फिर दौड़ने लगी। देखिए गुरुजी, कमबख्त चिड़ीमार ने बेचारी का क्या हाल किया है। ऐसे कभी चिड़ीमार पकड़ी जाती है? आप ना आई होती तो मैं उसी के सिर इसे पटक देता, पर आपसे भी यह अधमरी मोरनी ले जाने को कैसे कहूँ? सारांश यह कि सात रुपए देकर मैं उस मैं उसे अगली सीट पर रखवा कर घर ले आई और एक बार फिर मेरे पढ़ने लिखने का कमरा अस्पताल बना। जैसे कि एक फिर एक बार महादेवी वर्मा उस मार्केट में जाती है जहाँ मियाँ उन्हें एक और मोरनी खरीदने का आग्रह करता है। वह काफ़ी घायल थी, उनके पैरों पर पैरों में नोच आई थी। तो ऐसी अधमरी मोरनी घर ले आने का ढाढ़स लेखिका करती है और जैसे अपने कमरे में उसे रखती है संभालने के लिए, उसका इलाज कराने के लिए, जैसे उनका कमरा अस्पताल बन जाता है। पंजों की मरहम पट्टी और देखभाल करने पर वह महीने भर में अच्छी हो गई। उंगलियाँ वैसी ही टेढ़ी मेढ़ी रही, परंतु वह ठूंठ जैसे पंजों पर डगमगाती चलने लगी। जब उसे जालीघर में पहुँचाया गया और नाम रखा गया कुब्जा। कुब्जा नाम के स्वभाव से ही वह कुब्जा प्रमाणित हुई। जैसे कि इस नई जो मोरनी आई थी उनका नामकरण हुआ कुब्जा। अब तक नीलकंठ और राधा साथ रहते थे। अब कुब्जा उन्हें साथ देखते ही मारने दौड़ती। चोंच से मार मारकर उसने राधा की कलगी नोच डाली, पंख नोच डाले। कठिनाई यह थी कि नीलकंठ उससे दूर भागता था और वह उसके साथ रहना चाहती थी। न किसी जीव जंतु से उसकी मित्रता थी, न वह किसी नीलकंठ के समीप आने देना चाहती थी। इस बीच राधा ने दो अंडे दिए, उसको वह पंखों में छिपाए बैठी रहती थी। पता चलते ही कुब्जा ने चोंच मार मार कर राधा को ढकेल दिया और फिर अंडे फोड़कर ठूंठ जैसे पैरों से सब ओर छितरा दिए।
इस तरह कुब्जा इन नीलकंठ और राधा के बीच आ गई और दोनों के बीच जैसे यह मानो कि इसका मत्सर कुब्जा का जाग उठा और वह हमेशा राधा को प्रताड़ित करने लगी। जैसे उन पर आक्रमण करना, उनके अंडे फोड़ना, चोन से उन पर हमला करना। तो बाद में इसे हमने उसे अलग बंद किया, लेखिका ने उसे अलग बंद किया तो उसने दाना पानी छोड़ दिया कुब्जा ने और जाली पर सिर पटक पटक कर स्वयं को घायल कर लिया। इस कलह कोलाहल से और उससे भी अधिक राधा की दूरी से बेचारे नीलकंठ की प्रसन्नता का अंत हो गया। कई बार वह जाली से घर से जाली के घर से निकल भागा, पर कई दिन भूखा प्यासा आम की शाखाओं में छिपा बैठा रहा, जहां से बहुत पुचकार कर मैंने उतारा। एक बार मेरी खिड़की के शेड पर छिपा रहा। मेरे दाना देने जाने पर वह सदा के समान अब भी पंखों को मंडलाकार बनाकर खड़ा हो जाता था, पर उसकी चाल में थकावट और आंखों में शून्यता रहती थी। अपनी अनुभवहीनता के कारण ही मैं आशा करती रही कि थोड़े दिन बाद सब में मेल हो जाएगा। अंत में तीन चार मास के उपरांत एक दिन सवेरे जाकर देखा, नीलकंठ पूंछ पंख फैलाए धरती पर उसी प्रकार बैठा हुआ है जैसे खरगोश के बच्चे को बच्चों को पंख में छिपाकर बैठता है। मेरे पुकारने पर भी उसके न उठने पर संदेह हुआ। वास्तव में नीलकंठ मर गया था। क्यों का उत्तर तो अब तक नहीं मिल सका। न उसे कोई बीमारी हुई, न उसके रंग बिरंगे फूलों के स्तबक जैसे शरीर पर किसी चोट का चिन्ह मिला। मैं अपने शाल में लपेटकर उसे संगम ले गई। जब गंगा की बीच धार में उसे प्रवाहित किया गया, तब उसके पंखों को चंद्रिकाओं से बिंबित प्रतिबिंबित होकर गंगा का चौड़ा पाट एक विशाल मयूर के समान तरंगायित हो उठा। नीलकंठ के न रहने पर राधा तो निश्चेष्ट सी कई दिन कोने में बैठी रही। वो प्रतीक्षा के भाव से द्वार पर दृष्टि लगाए रहती थी, पर कुब पर कुब्जा ने कोलाहल के साथ खोज ढूंढ आरंभ की। खोज के क्रम में वो प्राय जाली के दरवाजा खुलते ही बाहर निकल आती थी और आम, अशोक, कचनार आदि की शाखाओं में नीलकंठ को ढूंढती रहती थी।
एक दिन आम से उतरी ही थी कि कजरी, कजली अर्थात अल्सेशियन कुत्ती कजली सामने पड़ गई। स्वभाव के अनुसार उसने कजली पर चौन से प्रहार किया। परिणामतः कजली के दो दांत उसकी गर्दन पर लग गए। इस बार उसका कलह, कोलाहल और द्वेष प्रेम भरा जीवन बचाया न जा सका। परंतु इन तीन पक्षियों ने मुझे पक्षी प्रकृति की विभिन्नता का जो परिचय दिया है, वह मेरे लिए विशेष महत्व रखता है। राधा अब प्रतीक्षा में दुकेली थी। अकेली अब दुकेली है। जैसे कि कुब्जा भी जैसे उसका भी अंत हो गया। जैसे कजली द्वारा काटने से, अल्सेशियन कुत्ती का नाम है कजली, उनके उनके काटने से कुब्जा का भी निधन हो गया। तो राधा अब प्रतीक्षा में, जैसे नीलकंठ की प्रतीक्षा और कुब्जा भी नहीं रही, दुकेली थी। आषाढ़ में जब आकाश मेघाच्छन्न हो जाता है, तब वह कभी ऊँचे झूले पर और कभी अशोक के डाल पर अपनी केका को तीव्र से तीव्रतर करके नीलकंठ को बुलाती रहती है। अब इस रेखा चित्र में आपने देखा कि Neelkanth Mor की विशेषता को लेकर महादेव वर्मा ने बड़ा सुंदर चित्रण इस रेखा चित्र में किया है। एक छोटे प्राणियों को खरीद कर, छोटे पक्षियों को खरीद कर अपने घर लाना, उनकी सेवा करना, इसमें महादेव वर्मा का सेवा भाव स्पष्ट रूप से झलकता है। और यह सेवा भाव अपने शब्दों के माध्यम से, रेखाचित्र के माध्यम से महादेव वर्मा ने हम तक पहुँचाया है। जैसे दो मोर के छोटे बछड़ों को, जैसे छोटे पंछियों को अपने घर लाना, उनकी सेवा करना, इसके साथ साथ अन्य भी बहुत सारे पंछी, पक्षी उनके घर में है, उनको रखती है वह, उन्हें संभालती है, उनकी सेवा करती है, उनका दुख दर्द समझती है। बहुत सारे पंछियों को वह खरीद कर आकाश में खुले में छोड़ती है। तो महादेव वर्मा का सेवा भाव यहाँ स्पष्ट रूप से झलकता है। इसके सही सेवा भाव के साथ साथ नीलकंठ की विशेषताओं को भी इन्होंने रेखांकित किया है। जैसे नीलकंठ का सेवा भाव अन्य पक्षियों को संभालना, जैसे सांप आने पर खरगोश को छुड़ाना या कभी खरगोश की मदद करना, इस या साथ साथ अन्य पंछियों को दाना पानी के लिए ले जाना, उनका नेतृत्व करना। जैसे कि वह समझ गया कि महादेव वर्मा को उनका नृत्य पसंद है, समझ गया, अपने आप से भांप गया वह। जैसे उनके आने पर अपनी नृत्य भंगिमाओं के साथ महादेवी का मनोरंजन करना। ऐसा ही सुंदर पंछी जैसे कि इतिहास में पुराणों में भी इस पंछी का उल्लेख हुआ है। तो बड़ा ही सुंदर रेखा चित्र महादेव वर्मा ने अपने शब्दों के माध्यम से चितेरा है।
निश्चित रूप से यह महादेवी वर्मा का रेखा चित्र आपको पसंद आया होगा। अगर आपको यह रेखा चित्र और यह वीडियो पसंद आया है तो निश्चित रूप से इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।